हेलो एवरिवन वेल्कम टू एग्जाम कबिला टुटोरियल्स आज मैं 20 अप्रेल 2016 के करेंट अफेयर्स डिसकस करूंगा ये कैटेगरीज की लिस्ट हैं जो इस सेक्शन में कवर होंगी फर्स्ट कोईशन है हाल ही में कैबिनेट ने पैरिस एग्रिमेंट पर साइन करने के लिए अपना अप्रूवल दे दिया है इंडिया की साइड से 22 अप्रेल 2016 को इस एग्रिमेंट पे कौन साइन करेगा करेक्ट अंसर है प्रकाश जाविदकर इस एग्रिमेंट पर साइन यूएन सेक्रेटरी जनरल बान की मून द्वारा आयोजीत की गई हाई लेवल सिगनेचर सेरेमेनी में किये जाएंगे पैरिस एग्रिमेंट एक तरह का एग्रिमेंट है जो UNFCCC के अंडर ग्रीन हाउस गैसेज एमिशन मिटिकेशन के साथ डील करता है नेक्स्ट केशन है हाल ही में गउवर्मेंट ने राजीव गांदी खेल अभियान को खेलो इंडिया से मर्च कर दिया है मिनिस्टर आफ यूथ अफेर एंड स्पोर्ट्स कौन है इसके साथ साथ इनोंने दो और स्पोर्ट्स प्रोजेक्ट को जो UPA गौर्मेंट के दौरान लाँच हुए थे उन्हें भी इनमें शामिल किया है जिसमें पहला है अर्बन स्पोर्ट्स इंफरस्ट्रक्चर स्कीम और दूसरा है नेशनल स्पोर्ट्स टैलेंट सर्च स्कीम इंपोर्टेंट पॉइंट्स है PYKKA की फॉर्मेशन 1 अप्रेल 2008 हेड़कॉर्टर्स है न्यू डेली हेड अफ दे जन्रल काउंसिल आफ PYKK है सर्बनन्दा सोनोवाल हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने कितनी फॉरेंट कंट्रीज के साथ यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम पर MOU साइन किये हैं करेक्ट अंसर है 10 MOU साइन बहरान, कुवेत, नेपाल, साउथ कोरिया, श्रिलंका, वियतनाम और PIX Nation के साथ यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम्स को और्गनाइस करवाने के लिए किया गया है इंटरनेशनल यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम डिफरेंट कंट्रीज के यूथ के बीच आइडियास के एक्सचेंज को प्रोमोट करेगा ये प्रोग्राम्स कंट्रीज के बीच पीस और अंडरस्टेंडिंग को प्रोमोट करने के साथ साथ फ्रेंडली रिलेशन्स को भी स्ट्रेंथ देगा नेक्स्ट कुशन है इंफ्रस्ट्रक्चर इंजिनिरिंग में कैपेसिटी बिल्डिंग, बेंचमार्किंग और बाइलेटरल एक्सचेंज की फिल्ड में टेकनिकल कोपरेशन पर इंडिया ने किस कंट्री के साथ M.O.U. साइन किया है करेक्ट अंसर है भुटान, यह M.O.U. 2007 में हुई इंडिया-भुटान फ्रेंशिप ट्रीटी को आगे बढ़ाने के लिए साइन किया गया है यह M.O.U. वेरियस एरियाज जैसे एजुकेशनल, साइन्टिफिक और टेक्निकल रिसर्च और इन्वार्मेंट प्रोटेक्शन को कवर करेगा इसके साथ साथ दोनों कंट्रीज के बीच एक हाइड्रो पावर कॉर्परेशन प्रोजेक्ट भी चल रहा है इंपोर्टेंट पॉइंट्स हैं बुटान की कैपिटल थिम्फू, करेंसी हैं बुटानेज गुल्तरूम, किंक हैं जीकमेखेसर, नाम गयल वांग चक्ट इंडिया साथ सो मिलियन डॉलर के प्राइस पर कितने M777 होविट्जर्स खरीच सकता हैं, करेक्ट अंसर है 145 यह है डिशीजन इंडियन फिनेंस मिनिस्टर मनोहर पारिकर और उनके यूएस काउंटर पार्ट एस्टन कार्टर द्वारा मेकिन इंडिया प्रोग्राम के अंडर लिया गया BAE सिस्टम एक ब्रिटिश मल्टिनेशनल डिफेंस सिक्योरिटी और एरोस्पेस कंपनी है इंपोर्टेंट पॉइंट्स हैं BAE के CEO Ian King Headquarters है UK founded in November 30, 1999 Next Question है हाल ही में कि स्टेट गवर्मेंट द्वारा दीन दयाल जन आवास योजना नोटिफाइड की गई है Correct answer है हर्याणा इस स्कीम का main objective low और medium potential towns में high density plotted colonies को develop करना है इन सारे projects को license grant की गई date से 7 साल के अंदर अंदर पूरा होना अवशक होगा Important points है हर्याणा के CM, मनुहरलाल खटर, Capital हैं, चंडिगर्ड, गवर्नर हैं, कप्तान सिंग सोलंकी Next Question है WordPress Freedom Index में इंडिया की क्या rank रही है Correct answer है 133 Countries की annual ranking previous year के Countries Press Freedom के organization compilation पर based है Finland इस list में continuously 6th time top position पर रहा है 2015 में World Press Freedom Index में भारत की rank 136th rank थी Reports, country में news organization और journalist के level of freedoms को show करती है Important points है, report published by Reporters Without Borders Next Question है, कौन सा state 303074 Pre-Active Cash Lash Farmer Health Insurance Cards को issue करने का process begin कर रहा है Correct answer है, Punjab यह process भगत पुरन सिंग सेहत बीमा योजना के तहत स्टार्ट होगा इस scheme की help से farmer और उसकी family 50,000 रुपीज तक treatment के लिए health cover-up ले सकती है और head of the family के death के case में 5 lakh तक का compensation ले सकती है Important points है, पंजाब की capital, चंडिगट, चीफ मिनिस्टर है, परकास सिंग बादल, गवर्नर है, कप्तान सिंग सोलंकी Next question है, हाल ही में किस country में 2016 Pulitzer Prize winners को award दिया गया Correct answer है US यह awards, newspaper, online journalism, literature और musical composition की field में achievement के लिए दिये गए Important points है, Pulitzer Prize 1917 में सबसे पहली बार दिये गए थे यह award, Columbia University दोरा present किये गए थे यह 2016 के Pulitzer Prize winners के list है Next question है, Obama ने किस Indian American को charge के US Envoy के रूप में नियुक्त किया है Correct answer है, Gita Pasi वे अभी Bureau of Human Resource at the Department of State में Career Development and Assignments की Director of Office है Next question है, हाल ही में government ने rubber board के chief के रूप में किसे नियुक्त किया है Correct answer है, A. Ajit Kumar उन्हें 31 माई 2018 तक के लिए appoint किया गया है Next question है, हाल ही में BCCI के CEO के रूप में किसे नियुक्त किया गया है Correct answer है, Rahul Johari इस assignment से पहले, Johari Discovery Network पर South Asia के लिए Executive Vice President और General Manager थे BCCI दिसंबर 1928 को establish हुई थी Important points है, BCCI President, Shashank Manohar, Secretary है, Anurag Thakur, Headquarters है, Mumbai Next question है, हाल ही में किस कंट्री ने इसकांदर tactical ballistic missile का test fire किया है Correct answer है, Russia इसे कपुस्तिन यार जो की अस्त्राखान में practice range है, वहाँ से launch किया गया इसकांदर ने 40 से 50 किलोमेटर के altitude पे flu किया ये मिसाइल 500 किलोमेटर की दूरी तक small size और large area targets को hit कर सकती है Important points है, Russia के President, Walamadir Putin, Russia की currency, Russian ruble, Prime Minister है, Dimitri Madhav Dev Thank you for watching this video, if you like this video, please subscribe our channel and share this video Thank you